तो आज हम यह फ्रायर बनाने वाले हैं पेपर से तो चली स्टार्ट करते हैं तो सबसे पहले हम लेलेंगे 7.5 cm का एक स्क्वार जिसको हम हाफ फोल्ड करेंगे कुछ इस तरीके से फिर हम इसे उपन करेंगे और इस में हम इस वर्ड करेंगे बनाने Ố지 नहीं के से तरीके से तो हम इस व्रड AH करेंगे जो बंच हो नीचे एडिया है उसको भी हम त्रायंगल में एक उस सरीके से कोषिपाने कां चिकिर्या है तन मोधन गंदार इस जो बार्या सो जमार इस और राइड ने सुंगया थां बीदीर रहने गोई दामासा पिर हम इसे open करेंगे और अपहर उते हमें इसे फोल्ड कराऊ है उसे पकड़ किसे अंदर की साइड फोल्ड करें गें या यह से वीदियो में देख सकते हैं तुर इस थरीके से अंदर की साइड में फोल्ड करदेंगे वगे चौके आब हो 20ड नब इतना झाल ग्यायवार न in कि लुष काऴे की ओावे लुष का लिए के बाज चुछ बडु घचर ऑदे लुटे नहीं झाल है पग मान लिदक लुष को डू जखक हो ब internet तो एसे हम पुछ पीसे रेड़ी कर लेगे जैसे कि आप देख सकते हमें एसे ही से इसे हम सिक्स पीसे रेड़ी कर लेगे फिर हमें एक पीस पही है बाहli पीसे रेजा हमें के लेट कर लेगे और सफिंुन वड़ी करें पहंचो स्storyE और सिर्फपलें ते इसे में बेगस में मंदरो एने बाह्रिवमें दीक्षन में अपको ही उनी डाली रखना है और पोईट करके उनने पेच्छ कर दिए कर लेगे कि अरिक साथ पकाbnिग cuma हमका गेखिएूर बीजर कि अर्म के भी हमें कि अर्थिकology ओiennentाऊ्या ख स्किर्मा खनाथ कि अलाव ए लुड इने कि अब्सका हमका ook कि अब जिएधर लिए मैंदंव थनाबалा जाका औरिक कि अईॉएूर आवूर मैं optimला तो हमके कि कर दो हमें जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं इसी तरीके से हमें सभी पीसे को के साथ एक पेस्ट कर देना है फिर लास्ट वाला जो पीस होगा हमारा उसे हमें फर्स्ट वाले पीस के साथ उसी तरीके से पेस्ट कर देना है फैविस्टिक की हेल्प से जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं फिर ये कुछ इस तरीके से दिखेगा तेन हमें यहां पे यह जो साइड में जो हमने पीसिस बनाए थे वहां पे सिंगल सिंगल पेपर है ट्राइंगल उन्हें हमें रोल कर लेना है दोनों साइड से कुछ इस तरीके से होंगे वो पेपर्स ट्राइंगल में ऐसे हमें दोनों साइट से रोल कर लेना है सभी टोटल सिक्स पीसे जो भी है हमारे उन्हें जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं ऐसे ही हमें बाकी के पीसिस को भी रोल कर देना है फिर ये कुछ ऐसा दिखने लगेगा फिर यहां पर टू साइट से एक साइट ओपन नहीं हो यह दूसरी साइट ओपन होगी वहां से हमें इसे ओपन कर लेना है कुछ इस तरीके से इसे ऐसे ओपन करने के बाद हमें इसे फिलिप कर लेना है फिर ये फ्लाग हमारे रेडी हो जाएगा अब हमें इसके बीच का पार्ट बनाना है जिसके लिए हमने यलो पेपर ले लिया है उसे हमने हमें हाफ में फोल्ड कर लेना है और कुछ इस तरीके से कट कर लेना जैसे कि आप वीडियो में देख सकते हैं ऐसे कट करने के बाद हम इसे रोल कर लेंगे इसे ऐसे हमने रोल कर लिया है फिर हम इसे बीच में इसके फ्लावर के बीच में इसे हम पेस्ट कर लेंगे फेविकॉल की हिल्ट से इस यलो पार्ट को थोड़ा सा ओपन कर लेंगे जिससे कि वो थोड़ा खिला खिला सा दिखने लगेगा अब हमारा फ्लावर हो चुका है रेडी तो यही थी अच्की वीडियो मिलते हैं नेक्स वीडियो में तब तक ले बाई बाई